Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आज हम आपके साथ शेयर करेंगे strawberry milkshake की रेसिपी। बहुत ही बढ़िया और क्रीमी, बिल्कुल market style strawberry milkshake बनकर तैयार होगा। इसे आप बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मिल्क शेक बनाने के लिए सबसे पहले हम एक ब्लेंडिंग जार में 1 cup strawberry ऐड करेंगे। अगर आपकी स्ट्रॉबेरी थोड़ी बड़ी है तो इसे काट कर ऐड करें। और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप ठंडा दूध। हमने यहाँ पर फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल किया है। अभी हमें सिर्फ आधा कप दूध ऐड करना है, बाकी का दूध हम बाद में ऐड करेंगे। और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे 3 टेबलस्पून चीनी और इसे हम अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो इसे ब्लेंड करते वक्त हमें शुरुआत में थोड़ा सा ही दूध डालना है। अगर एक साथ में दूध डाल देंगे तो स्ट्रॉबेरी सही से ब्लेंड नहीं होगी। तो एक बार इसे अच्छे से ब्लेंड करने के बाद हम इसमें बाकी का दूध ऐड कर देंगे। तो हमने टोटल 2 कप दूध लिया है। आधा कप दूध हमने पहले ऐड कर दिया था, तो इस स्टेज पर हम इसमें 1.5 कप दूध ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने जो स्ट्रॉबेरीज ली है वो थोड़ी खट्टी है, तो इसमें मुझे थोड़ी सी चीनी कम लग रही थी, तो मैंने 1 टेबलस्पून चीनी और ऐड कर दी। इसी के साथ हम इसमें 8 से 10 ice cubes डाल देंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 4 टेबलस्पून Vanilla ice cream. आप यहाँ पर स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की आइसक्रीम भी ले सकते हैं। अगर आप बेसिक मिल्क शेक बना रहे हैं तो आप आइसक्रीम को स्किप कर सकते हैं, ये बिल्कुल optional है। और फिर से इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए कितना क्रीमी और मज़ेदार हमारा स्ट्रॉबेरी मिल्क शेक बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। ये देखिए कितना क्रीमी इसका टेक्सचर है। हमने इसमें आइसक्रीम ऐड की थी, इससे इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आया है। आप आइसक्रीम की जगह इसमें फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप कर दें। मिल्क शेक को सर्व करने के बाद हम इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ी सी बारीक कटी हुई स्ट्रॉबेरीज ऐड कर देंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूलें।